नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। PM modi ने भगवान birsa munda को दी श्रद्धांजलि। birsa munda के गांव से विकसित भारत संकल्प यात्रा को दिखाई हरी झंडी। जनजातीय समाज के लिए दिए चौबीस हजार करोड़। Madhya Pradesh और Chhattisgarh में थम गया चुनाव प्रचार। BJP और Congress के कई दिग्गज मैदान में। पीएम ने कहा, विकसित भारत के लिए कमल को चुने। Delhi सीएम और एलजी फिर आमने सामने। केजरीवाल ने विजिलेंस मंत्री की रिपोर्ट एलजी को भेजी। मुख्य सचिव नरेश कुमार को तत्काल निलंबित करने की मांग। अमित शाह से मुलाकात के बाद Ajit Pawar ने Sharad Pawar से बनाई दूरी। Sharad Pawar के दिवाली पड़वा के कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए Ajit Pawar. बच्चों की मौत पर Justin Trudeau ने की Israel को घेरने की कोशिश, पर Trudeau के बयान पर मच गया घमासान। नेतन्याहू ने Trudeau को जमकर लताड़ा। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात PM modi के झारखंड दौरे की। PM modi ने आज स्वतंत्रता सेनानी और लोकनायक birsa munda को उनकी जयंती पर झारखंड के खूंटी जिले स्थित उनके पैतृक गांव उलीहातू में पुष्पांजलि अर्पित की। इसके साथ ही PM modi उलीहातू जाने वाले पहले प्रधानमंत्री भी बन गए। PM modi का स्थानीय लोगों ने ढोल और मादल जैसे पारंपरिक वाद्य यंत्रों की धुन पर नृत्य करते हुए गर्मजोशी से स्वागत किया। PM modi ने यहीं से विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी भी दिखाई। उलीहातू से ही प्रधानमंत्री ने किसान सम्मान निधि की पंद्रहवीं किस्त भी जारी की। जनजातीय समाज के लिए चौबीस हजार करोड़ की सौगातें भी दी। पीएम का ये खास दौरा, वो भी खास वक्त पर, देश भर के आदिवासी मतदाताओं को बड़ा संदेश देने का रहा। PM modi का ये झारखंड दौरा कितना खास?
देखिए, खास इसलिए है, चाहे वो राजस्थान हो, Madhya Pradesh हो और Chhattisgarh, यहाँ ट्राइबल पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। Madhya Pradesh और Chhattisgarh में तो खास करके बहुत ज़्यादा संख्या में ट्राइबल्स हैं। और आपने एक ऐसे आइकन को चुना, और जैसा कि आपने बताया, birsa munda कोई स्वतंत्रता सेनानी नहीं है। झारखंड में उन्हें कहा जाता है भगवान birsa munda.
उनका ओहदा, उनको उस तरीके से लोग मानते हैं, भगवान के दर्जा। 25 साल ही वो जीवित रहे, 25 साल तक वो 25 साल की आयु में ही उन्होंने इतना कुछ कर दिया। तो प्रधानमंत्री कोई भी हो, आजादी के बाद उनके पैतृक गांव आज तक नहीं गया। प्रधानमंत्री मोदी इसलिए अनूठे हैं। दो तीन चीज एक साथ, एक तो आज चुनाव के प्रचार का अंत हो रहा है, दूसरी तरफ उस गांव से जाकर के आपने किसान निधि का भी की भी घोषणा की, तो लोगों के बैंक में, गरीबों के बैंक में पैसा भी आएगा, ट्रैवल जो है वो अपलिफ्टेड फील भी करेंगे, हर जगह खबर आ रही है। तो ये जो लास्ट मोमेंट में प्रधानमंत्री का स्टाइल जो है कि अचानक से कुछ ऐसा काम कर देते हैं जिससे जो है बिल्कुल राजनीतिक परिदृश्य जो बदल जाता है, ठीक इसलिए ये बिल्कुल अलग सा कार्यक्रम है,
जी, अगली खबर में बात चुनाव से जुड़ी। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आज चुनाव प्रचार का दौर शाम छह बजे से बंद हो गया। सत्रह नवंबर को मध्य प्रदेश में चुनाव होने हैं, तो वहीं सत्रह तारीख को ही छत्तीसगढ़ के दूसरे चरण के लिए वोटिंग होनी है। दोनों ही राज्य में Congress और BJP में टक्कर है, कई दिग्गज मैदान में है। चुनाव के लिए प्रचार का शोर थमने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोनों राज्यों के मतदाताओं से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने की अपील की है। pm modi ने दावा किया कि मध्य प्रदेश के लोग जहां Congress की परिवारवादी राजनीति और नकारात्मकता से नाराज हैं, वहीं छत्तीसगढ़ की जनता ने परिवर्तन का नया अध्याय लिखने की ठान ली है। आज चुनाव प्रचार तो थम गया, कितना दिलचस्प होगा ये चुनाव?
दिलचस्प भी है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है Congress पार्टी के लिए भी और भारतीय जनता पार्टी के लिए। मध्य प्रदेश में वहां पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। तीन महीने पहले तक कोई ये नहीं कह रहा था कि वहां पे भारतीय जनता पार्टी लड़ाई में भी है, वहां पे Congress पार्टी की सरकार बिल्कुल तय हो लग रहा था। लेकिन अब क्या ये बात कही जा सकती है? नहीं। कारण कारण बहुत ही साफ है। भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी अथक प्रयास और प्रधानमंत्री मोदी के कैंपेन ने वहां परिस्थितियां बदली। छत्तीसगढ़ वही खेल था, वहां कोई कह नहीं रहा था कि वहां पे सरकार बदली जाएगी, लेकिन ये महादेव ऐप घोटाला आ गया, जिस तरह से छापेमारी हुई, कैश बरामद हुआ, तो उसका इंपैक्ट फर्स्ट फेज में तो हुआ ही, लेकिन इसका इंपैक्ट सेकेंड फेज में कहीं ज्यादा नजर होता दिख रहा है। तो यहां पे अगर Congress पार्टी जो तीन महीने पहले तक इन दोनों राज्यों में चुनाव जीत रही थी, अगर Congress पार्टी हारती है तो ये कहा जा सकेगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने सिंगल हैंडेडली चुनाव के नतीजों पे असर डाला है।
अगर Congress पार्टी लूज कर जाती है तो Congress पार्टी की स्थिति इस इंडी अलायंस के अंदर बहुत ही खराब होने वाली है, क्योंकि राजस्थान में जीत बिल्कुल ही मुश्किल नजर आ रही है Congress पार्टी के लिए। तो ये इसलिए बड़ा अहम चुनाव है। बेसिकली राजस्थान के बारे में तो सब लोग जान ही रहे हैं, सत्रह तारीख को जो पोलिंग होना है उससे तय होगा 2024 के लोकसभा की रूपरेखा, इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट पोलिंग है सत्रह तारीख।
जी, अब बात करते हैं Delhi में सीएम और एलजी के बीच नए विवाद की। Delhi के चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार पर 800 करोड़ से ज्यादा के भ्रष्टाचार के आरोप लगाए गए हैं। इस मामले में Vigilance Minister आतिशी ने सिर्फ तीन दिनों में ही जांच पूरी कर रिपोर्ट सीएम केजरीवाल को सौंप दी। उसके बाद Arvind Kejriwal ने आतिशी की रिपोर्ट एलजी को भेज दी है। इसी के साथ Arvind Kejriwal ने मुख्य सचिव को तुरंत पद से हटाने और सस्पेंड करने की सिफारिश की है। केजरीवाल की चिट्ठी पे क्या एलजी तत्काल एक्शन लेंगे?
भाई किस लिए, ये कौन है, मैं कौन खामखा? ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है इस मसले में, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, फिर किस बात का इन्वेस्टिगेशन मांग रहे हो? गलत काम किया तुम्हारे डीएम ने, जिसने गलत किया उसको तुम दे रहे थे प्रोटेक्शन, और अभी जब मालूम चल रहा है कि चीफ सेक्रेटरी साहब नरेश कुमार का एक्सटेंशन होने वाला है, आपके पेट में दर्द हो रहा है। ये जितने आरोप लगाए गए ये फर्जी हैं, सत्य से इसका कोई लेना देना नहीं है। दो दिन के अंदर आप 600 पेज का रिपोर्ट तैयार कर लेते हो, ये कौन से सुपरसोनिक स्पीड में काम करते हो भाई? ऐसा तो कोई दूसरा काम होता नहीं है। जो खबर आ रही है कि ये बेसिकली किसी भी तरीके से इनके इन प्रकार नरेश कुमार को बदनाम करके उनको बिल्कुल बाहर करना चाहते हैं, किसी तरीके से उनको एक्सटेंशन ना मिले कि ताकि ये जो तमाम जांच जो केजरीवाल के खिलाफ चल रही है उसको ऊपर कोई नया आदमी आएगा तो वो प्रभावहीन हो जाएगा। ये उसकी स्ट्रेटजी है। एलजी को आप चिट्ठी लिख दिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। भाई आरोप है क्या? आपने कंपनी का नाम बताया, फैसला सीएस ने लिया, और ये किस तरह का आरोप है? अगर उसका बेटा इन्वॉल्व है तो बेटे के साथियों के खिलाफ और उस पूरे केस को सीबीआई जांच कराने वाले चीफ सेक्रेटरी ही हैं, तो कोई मिली भगत क्विड प्रो को नजर नहीं आ रहा है। ये खामखा रबल राउजर है ये केजरीवाल, ये राजनीति में कुछ न कुछ जो तुर्रा फेंकता रहता है, कुछ लग गया तो लग गया, बाकी ये दलाल पत्रकारों के जरिए चीफ चीफ सेक्रेटरी को बदनाम करते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सक्सेना साहब को इस लेटर को, इस आग्रह को डस्टबिन में डाल देना चाहिए।
जी, अब बात करते हैं महाराष्ट्र की राजनीति की। अभी हाल ही में Ajit Pawar ने अमित शाह से लंबी मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद अब Ajit Pawar की Sharad Pawar से दूरी पर सवाल खड़े हो रहे हैं। दरअसल पवार परिवार हर साल दिवाली पड़वा का जश्न मनाता है। इस बार भी भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। Sharad Pawar ने दिवाली पड़वा के सालाना जश्न में बारामती में शुभचिंतकों से मुलाकात की, लेकिन इसमें उनके भतीजे और डिप्टी सीएम अजीत ने शिरकत नहीं की। Ajit Pawar की गैर मौजूदगी पर सुप्रिया सुले ने सफाई दी है। क्यों नहीं पहुंचे Ajit Pawar?
देखिए, सुप्रिया सुले जो बता रही हैं कि उनको डेंगू हो गया, कोई बीमारी हो गई, तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो नहीं आए। तीन दिन पहले मुलाकात हुई थी, उससे पहले मुलाकात Sharad Pawar से पहले वो अमित शाह से Delhi में आकर के मिले थे। क्या हो रहा है ये जानना समझना जरूरी है। जब Ajit Pawar बाहर निकले तो Sharad Pawar, सुप्रिया सुले, ये लोग बहुत ही जोश में नजर आ रहे थे कि हम फिर से संगठन को खड़ा करेंगे, फिर से हम ये करेंगे, फिर से वो करेंगे। दो तीन चीजें हो रही हैं। एक, उम्र साथ नहीं दे रहा है Sharad Pawar का, इसलिए वो जो फिर से संगठन खड़ा करना, रैली करना, हर गांव में जाएंगे, हर संगठन के लोगों से मिलेंगे, वो नहीं हो पा रहा है, नंबर वन। तो एक Sharad Pawar कैंप के अंदर भी एक फ्रस्ट्रेशन जो है वो साफ-साफ नजर आ रहा है, कमजोर दिखाई पड़ रहे हैं Sharad Pawar, number one. Number two, Sharad Pawar की पार्टी टूटी तो Sharad Pawar का जो ओहदा विद इन अपोजिशन, ये इंडी अलायंस के अंदर, अब Sharad Pawar से कोई मिलने नहीं जा रहा, अब Sharad Pawar से कोई मुलाकात नहीं हो रही है, सारी चीजें Delhi में हो रही है। आपको याद होगा जब Ajit Pawar साथ में थे, ममता बनर्जी, केजरीवाल, कोई भी केंद्र की राजनीति के लिए कुछ करना चाहते थे तो Sharad Pawar के पास जाना होता था, जा करके मिलते थे। ये जो टीएमसी की तरफ से जो पहला जो विपक्षी एकता का एक बड़ा मुहिम हुआ था, वहां कहां मीटिंग हुई थी? ये सत्रह अट्ठारह पार्टियों की पहली मीटिंग Sharad Pawar के Delhi के घर में हुई थी। अब है क्या कि ना अपोजिशन में उनको कोई पूछ रहा है, पार्टी भी कमजोर हो रही है। ये सही समय है जहां आप इंडी अलायंस से Sharad Pawar को बाहर निकाल सकते हैं। काफी बड़ी संख्या में लोकसभा की सीटें आती है कहां से? महाराष्ट्र से। Congress पार्टी और शिवसेना एक साथ अगर लड़ती है, जिसमें एनसीपी हिस्सा नहीं होती है, तो आप ये समझिए कि ज्यादातर सीटों के ऊपर, 70-80% सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी और शिंदे की जो गठ-, गठबंधन है उसकी जीत जो है वो हासिल कर सकते हैं। अमित शाह, BJP जीत सकती है। यही स्ट्रेटजी महाराष्ट्र में काम कर रहा है और इसलिए पिछले दो चार दिनों से आप देखिए शिवसेना, संजय राउत, इन लोगों की भाषा जो है वो फिर से वो गुस्सैल, वो बिगड़ रही है। तो ये महाराष्ट्र की राजनीति में एक नया मोड़ आ रहा है।
जी, आज की आखिरी खबर में बात Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau के ऐसे बयान की जिसकी जमकर आलोचना हो रही है। दरअसल Israel हमास जंग के बीच Trudeau ने कहा कि हमास के खिलाफ जंग में Israel को संयम बरतने की जरूरत है। Israel की कार्रवाई को दुनिया देख रही है। Israel को गाजा में महिलाओं, बच्चों और शिशुओं की हत्या रोकनी चाहिए। Trudeau के इस बयान पर इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने उन्हें आईना दिखाया। उन्होंने कहा कि गाजा में किसी भी तरह की मौत के लिए सिर्फ हमास के आतंकी जिम्मेदार है, उन्हें ही जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। नेतन्याहू ने तो Trudeau को खरी खोटी सुना दी, लेकिन Trudeau की तरफ से इस तरह का बयान क्यों?
देखिए, मैं बार बार कहता हूं Canada का वो पप्पू है, ये Trudeau उसे पता नहीं है क्या बोलता है नहीं बोलता है, किसी ने समझा दिया ये बोल दो, ये कर दो, वो कर दो। कम से कम उनको ये भी ध्यान रखना चाहिए, आज वाशिंगटन के अंदर पहली बार Israel के फेवर में करीब ढाई लाख लोग वाशिंगटन में अपनी सॉलिडारिटी दिखाने के लिए जमा हुए हैं। मतलब पब्लिक ओपिनियन, अभी तक तो ये भाड़े के टट्टू थे। आप देखिए वहां पे डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा कि अगर हमारी सरकार आएगी तो ये तमाम लोग जो हमास के पैरवी कर रहे थे, पोस्टर फाड़ रहे थे, कैंपस के अंदर पढ़ रहे थे, सबको वापस भेज दिया जाएगा, इनके वीजाज को जो है कैंसिल किया जाएगा। ये घर के अंदर हम सांप नहीं पाल सकते। और ये हमास की पैरवी करना शुरू कर दिया। कम से कम न्यूज देख लिया होता, बच्चों को नहीं हमला। आज क्या है खबर, हॉस्पिटल के नीचे पूरा बेस बना हुआ है, पूरा हथियार का जखीरा मिल रहा है वहां पे, वीडियो सारे, पूरी दुनिया हतप्रभ है। और खास करके वो जो गाना गाने वाले, from the river to the sea Palestine will be free, ये वामपंथियों का जो गैंग है चेहरा छिपा रहा है, लेकिन बेशर्म लोग हैं, ये जिहादियों के साथ मिलकर के पूरी दुनिया के दिमाग को जो है वो ब्रेन वॉश करने में लगे हुए हैं। तो ये तो मुझे लग रहा है कि Trudeau को सही जवाब दिया, इसी के लायक हैं। ये इस तरह के लीडर्स हैं जिनको डिप्लोमेटिक भाषा की आवश्यकता नहीं है। जिस तरीके से ये लोग लार्ज वो आ जाते हैं बिल्कुल ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड लेकर खड़े, बच्चों को नहीं करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो। अरे गजब की बात है, जब इजरायली के अंदर घुस करके इजरायली नागरिकों को ये हमास वाले किल कर रहे थे, तब तो तुम्हारा ट्वीट नहीं आया, तब तो तुमने कोई कंसर्न नहीं दिखाई।
अब जब उसका जवाब लिया जा रहा है तो आपके पेट में दर्द हो रहा है। ये सिर्फ मुस्लिम वोट बैंक, या खालिस्तानियों का वोट बैंक, ये तमाम वामपंथियों का वोट बैंक, ये इस तरह का जो कॉम्बिनेशन पूरी दुनिया में जो डिसरप्टिव फोर्सेस है उसका प्रतीक बन गया है ये Canada का पप्पू। इसलिए नेतन्याहू ने बिल्कुल सही काम किया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।